हाँ जी हाँ जी हाँ जी, हमारे सीए वाले इंटर वाले दोस्तों, देखो इस बार तो वैसे ना आपको लास्ट डे revision का मुझे नहीं पता आप क्या करने का सोच रहे हो, क्योंकि 3.5 डेज मिल गया, आपने सोचा होगा आराम से सोएंगे करेंगे, आराम से ऐश आराम करेंगे। भाई वो नहीं चलेगा, मैं इतनी भी गारंटी दे रहा हूँ तुमको। अभी ऐसे तुमको भी लग रहा होगा जितना टाइम Audit को मिल जाए उतना भी कम है। ICAI ने 3.5 डेज दे दिया, जनरल तो 1.5 डे भी कम पड़ता है। पर कुछ बच्चे मुझे अभी बोल रहे थे सर 3.5 डेज हुए कैसे revision हो जाएगा, पूरी सब्जेक्ट तीन दिन में कैसे revise करेंगे। भाई 1.5 डे के अंदर करते बच्चे, तुमको तीन दिन साढ़े तीन दिन मिल गए, उसके बाद भी रो रहे हो, थोड़ी तो शर्म कर लो भाई, निर्लज्ज लोग हो। तो उसके बाद अब तुमको इसलिए कुछ बच्चों की रिक्वेस्ट है एक बार टाइम टेबल बना के दे दो। और 3.5 डेज से कुछ बच्चे कंफ्यूज हो गए कि क्या करना चाहिए, कितने revision करें, क्या करें। तो चलो अपन उस पर शुरू करते हैं अपना मई 2024 के लिए ये 3.5 डेज। इवन अगर आप उसके बाद अगर अटेम्प्ट में दे रहे हो, उसके बाद का देखना है तो वो भी मिल जाएगा, 1.5 डेज भी मैंने इसके अंदर दिया। दूसरा, ये पीडीएफ मेरे फ्री में Telegram Channel पर अवेलेबल मिल जाएगी, ये वाला Telegram Channel है, ज्वाइन कर सकते हो। डायरेक्ट टेलीग्राम पे जाके CA Hemant somani भी सर्च कर सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक भी दे दूंगा। देखो सबसे पहले ये तो चलो ठीक है, अब मैं सोच रहा हूँ, देखो कमिट अभी भी, पर हाँ मेरा प्लानिंग चल रही है कि मैं फ्री फास्ट ट्रैक बैच आपको CA inter audit और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का यूट्यूब पे दे दूँ। मैं अभी कमिट नहीं कर रहा हूँ, कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। पर हाँ, आप youtube channel और Telegram Channel याद रख के सब्सक्राइब कर लेना, हो सकता है आ जाए, ठीक है। देखो सबसे पहले तो ना आपका एग्जाम दिया, हो गए बिल्कुल रिलैक्स, ठीक है ना। आराम से दोस्तों के साथ गप्पे मारो, आराम से, मतलब थोड़े बहुत, थोड़ा पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा देख लो आपके हिसाब से जो करना हो। पर छह बजे तक मुझे आप घर पे चाहिए भाई, मुझे इतना पता है। दोस्तों के साथ थोड़ा बहुत गप्पे मार सकते हो बाहर एग्जाम सेंटर के निकलने के बाद, वो ठीक है, ठीक है ना, अब कोई उसको अब ठीक है। पर एक चीज ध्यान रखना, उसके अंदर पेपर डिस्कस नहीं करना है। आलतू फालतू बातें कर लो, घर जमाने की चुगलियां खा लो, एक दूसरे की बेइज्जती कर लो, कुछ भी कर लो, पर ना तुमको पेपर डिस्कस नहीं करना है उसके अंदर भाई, वो चीज सबसे बेकार होती है, ठीक है, वो कभी नहीं करना। इवन जो पेपर का रिव्यू होता है ना, पेपर रिव्यू डालते हैं कुछ लोग यूट्यूब पे पेपर होते ही पहले, वो भी नहीं देखना है। गया जो गया, आप सारे पेपर खत्म होने के बाद देखेंगे हमारा होना था जो हो गया अभी, वो गलती से भी ये गलती नहीं करनी है भाई, मैं बता रहा हूँ, ये मत करना। तो घर पहुंचो छह बजे तक, आराम से करो, दिमाग एग्जॉस्ट हो जाता है पेपर देने के बाद पूरा का पूरा। स्नैक्स वगैरह लेना, रेस्ट वेस्ट करना, थोड़ी देर सोना, नैप लेना, पावर नैप लेना, आधा घंटा जो भी हमको लग रहा है। सात बजे तक उठना आराम से, पंद्रह एक मिनट वापस फ्रेश होना, फिर सवा सात साढ़े सात से तुमको फिर लग जाना है, डट जाना है पढ़ने वापस, हर के अंदर आपको ये करना है बेसिक, ठीक है, ये तो करना ही करना है। छः से सात घंटे की स्लीप हर दिन जरूरी है, मतलब जरूरी है, ना इससे कम ना इससे ज़्यादा, बस ये ध्यान रखना। कम तो लेनी ही नहीं है बिल्कुल भाई। तुम्हारे पेपर के टाइम पे हेल्थ के साथ रिस्क मत लेना, दिमाग के साथ रिस्क मत लेना। बॉडी अगर हिल गई, बॉडी शेड्यूल हिल गया, खत्म हो जाओगे। जो बॉडी शेड्यूल चल रहा है उसको कंटिन्यू रखो। अगर तुम रात को पढ़ते हो तो रात को पढ़ो, मॉर्निंग में पढ़ते हो तो मॉर्निंग में पढ़ो, पर बॉडी शेड्यूल मत हिलाना। जो बॉडी शेड्यूल चल रहा है वो मत हिलाना, ठीक है ना, वो कंटिन्यू रखो।
अब तुम्हारा टाइम कितना है भाई, 11 मई को तुम एग्जाम दे के आओगे, उस दिन मैं मान रहा हूँ 5 घंटे उस दिन नहीं है तुम्हारे पास, ठीक है। 11 मई को जब तुम्हारा एग्जाम में उसका दे के आओगे तुम तुम्हारा, उसके बाद पेपर नंबर 5 इसके उसके बाद तुम्हारा 5 घंटे मिल जाएंगे। 12 मई को मतलब चार हफ्ते तुम्हारे सॉरी पेपर कम रहेगा ना, मेरे पास 5 पे पहुंच गया, ठीक है। 12 मई मतलब नेक्स्ट डे 14 से 15 घंटे तुमको यूटिलाइज करने हैं। 13 मई 14 से 15 घंटे, 14 मई 14 से 15 घंटे, 15 मई को वापस 4 घंटे एग्जाम डे। ये कौन सा डे आपका, एग्जाम डे। तो आपका टोटल अप्रॉक्स 52 आवर्स है, जिसके अंदर मैं आपको 47 आवर्स अप्रॉक्स तक आपको टाइम टेबल बना के दे रहा हूँ कि इतना आपको यूटिलाइज करना है। 52 है क्योंकि अब कुछ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए तो मैं आपको 47 आवर्स ही बता रहा हूँ कि 47 तो आपको यूटिलाइज कैसे करना है, ठीक है ना। मैं आपको दूसरी चीज ये नहीं बताऊंगा कि इतनी बजे से ये करना है, इतनी बजे से ये करना है, इतनी बजे टाइमिंग ये, ये नहीं, मैंने आपको आवर्स बता दी ना, वो टाइम कभी किसी का फॉलो नहीं हो सकता है। इवन कुछ लोगों को लगता है ये चैप्टर में पहले करूंगा ये बाद में करूंगा, सर बोल रहे, सर ने बोला वो ठीक है, पर तुम किस में ज्यादा कंफर्टेबल हो वो देखो, ठीक है ना। क्योंकि मैंने मेरा कंफर्टेबल होता है कि जनरली ये होता है, पर तुम अगर नहीं हो कंफर्टेबल तुम्हारे हिसाब से मॉडिफाई करो इसको, ठीक है ना। कभी इतना रिजिड मत हो, तुमको तुम ज्यादा जानते हो अपने आप को, इसलिए बोल रहा हूं मैं। और ये है कि इस टाइम से हिसाब से ये इस टाइम पे 10 बजे उठ के करना है, 10 से 12 करना है, 12 से 1 ही करना है, नहीं। आवर्स अप्रोक्सीमेटली तुम दिमाग में रखना है कि इस चैप्टर को लगभग इतने आवर्स देना है। टाइमिंग तुम तुम्हारे हिसाब से देख लो, कोई रात को पढ़ेगा आधी रात तक, कोई पढ़ेगा सुबह जल्दी कितनी जल्दी उठ के, तो वो बच्चे जो बच्चे स्टूडेंट स्टूडेंट डिपेंड करता है ना, इसलिए मैं वो पागलपंती नहीं कर रहा हूँ। पता नहीं कुछ लोग क्यों देते हैं, मेरे को समझ नहीं आता वो चीज़। तो सब कोई नाइट लर्नर होता है, कोई मतलब कोई मॉर्निंग लर्नर होता है, जो जिसको जमता है उस हिसाब से। अब 3.5 डेज की मैं भाई तुमको स्ट्रेटजी दूंगा, 2 revision करने, एक 2 डेज को और एक 1.5 डेज को, ठीक है ना। 2 revision तुमको उठा के करने हैं इसके अंदर, एक 2 दिन के अंदर कंप्लीट करना है, एक 1.5 डेज के अंदर कंप्लीट करना है। अब सबसे पहले अपन आते हैं 11 मई को तुम 7 बजे अब पढ़ना शुरू हुए, वापस 7 सवा सात साढ़े सात, ठीक है ना। Let's start 2 days revision. सबसे पहले 2 डेज revision शुरू करना है अपन को। ये मैं तुमको बांट दिया, एक बार कोशिश करना तुम उस सेम डे मिनिमम ये चीजें तो कर ही लो एक बार, क्योंकि माइंड का पेपर देके आते हो एग्जॉस्ट हुआ हुआ होता है थोड़ा सा, मतलब फिर हालांकि तुम रिलैक्स हो जाओगे सोने खाने पीने वगैरह के बाद, पर फिर उसके बाद एक बार थोड़ा अच्छे अच्छे चैप्टर उठाओ जो अच्छे लगते हैं अपन को। कारो 2020 चैप्टर 8 में दे रखा है ICAI ने, नेचर स्कोप टाइमिंग और ऑब्जेक्टिव, एथिक्स टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट जिसके अंदर एस क्यू सी 1 आ गया, एस ए 220 आ गया, एस ए 210 आ गया जो चैप्टर 11 है ICAI का, S Q C 1, S A 220 और एस ए 210। ये एक घंटे के अंदर, ये 50 मिनट के अंदर, ये 50 मिनट के अंदर अप्रोक्स। मेरा time table on and approx ये है। थोड़ा बहुत तो तुमको तुम्हारे हिसाब से हिलाना पड़ेगा, तुमको लग रहा है, इसीलिए एक बार एक काम करो, एक मॉक तुम दे के देख लो, मॉक दे के देख लो इन द सेंस कि अभी 1.5 डेज एक बार देखे रखो कि इन इन घंटों के अंदर इतना revise हो सकता है क्या नहीं, तो उस हिसाब से इसको मॉडिफाई कर सकते हो। पर ऑन अप्रोक्स आइडियल दिमाग में लेके चलना है कि ये कि ये नहीं कि तुम एक किसी चैप्टर पे 100% इतना दिमाग लगा दिया कि एंड में जाके टाइम नहीं बचा, इसलिए तुमको लगभग ये आइडिया लेके चलना दिमाग।
ये तुम एक बार अच्छे से कर लो, ठीक है। उसके बाद तुम तुम्हारा चैप्टर एट का, चैप्टर एट का अपन ने ये कारो ट्वेंटी इधर कर लिया, उसके बाद जो रिमेनिंग पोर्शन है चैप्टर एट का वो इधर कर लो, वो इंपॉर्टेंट है। मतलब मैंने अब उल्टा ऐसे शुरू कर रहा हूँ, उल्टा, क्योंकि ये चैप्टर अब रिमेनिंग सीरीज ये उल्टी इंपॉर्टेंट भी है रिवर्स के अंदर, मतलब रिवर्स के अंदर इंपॉर्टेंट भी, ऑर्डर इंपॉर्टेंट ऑर्डर वाइज भी है, प्लस ईजी भी है थोड़ी है। ऐसे सात सौ, सात सौ एक, सात सौ बीस और ऐसे to nine nine six hundred, ये एक बार कर लो टू आवर्स के अंदर चैप्टर एट। उसके बाद अब ये रिवर्स ऑर्डर करना शुरू हो जाओ। अब मैं रिवर्स चला रहा हूँ तुमको, क्योंकि ये स्टार्टिंग ये वाले ऐसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये कंपेरेटिवली कम इंपॉर्टेंट है, कंपेरेटिवली, ऐसा नहीं कि नहीं, पर कंपेरेटिवली बोल रहा हूँ मैं तुमको। फिर चैप्टर सेवन फोर थ्री सिक्स टू, इसके अंदर मैंने एस एस भी तुमको जमा के दे दिए हैं भाई, कि तुमको ऐसे ऐसे एस एस तुम इसमें ऐसे ऐसे कर सकते हो, इसमें यही ऐसे इंक्लूडेड है। अप्रोक्स अप्रोक्स इनको ये ये टाइम देना है सर हमको, ठीक है ना, ये ये टाइम देना है। तो तुम तुम्हारे देख लेना कि इसके अंदर देखो फर्स्ट डे तुम्हारे पास पाँच घंटे दे दो, तुमको पाँच घंटे कैसे यूटिलाइज करने हैं वो तुम देखो, ठीक है ना, वो तुमको कैसे करना है। बारह में चौदह से पंद्रह घंटे, तुमको चौदह से पंद्रह घंटे ऐसे यूटिलाइज करने हैं, मैं बताऊंगा हालांकि ये इतने इतने दोगे तो उतने होगा, मैं बताता हूँ आगे। बैंक Audit उसके बाद एंड में उठाओ, ये तीन आवर्स को देना आराम से, तीन घंटे हो जाए। Audit ऑफ डिफरेंट एंटिटीज, इसके ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लेना भाई, उतना काफ़ी हो जाएगा। चार साढ़े चार घंटे भी मैंने पता नहीं पड़ रहा है इसको कितने, ये लास्ट के दो चैप्टर पता ही नहीं पड़ता भाई क्या ही थे इसको टाइम, सीधी बात है कंपेरेटिवली। अब ये तो चलो फिर भी ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अब Audit डिफरेंट एंटिटीज में भी तुम एक तो उठा लेना पहले Audit ऑफ गवर्नमेंट एंटिटी लिख लो, चैरिटेबल वाली जितने भी है ना, मतलब एनजीओ एनपीओ वगैरह, वो सारे एनजीओ एनजीओ वाले, एनजीओ सोसाइटी ट्रस्ट वगैरह वो वाले उठा लेना। Government charitable, hotel club, hotel club hospital, hotel club और हॉस्पिटल, ये कुछ कुछ जो तुमको लग रहा है, और एक लोकल बॉडी, सॉरी, तो ये तीन तो पहले ये उठा लेना, उसके बाद होटल क्लब हॉस्पिटल, इसको जो टाइम मिले वो दे देना। बाकी गवर्नमेंट लोकल बॉडी चैरिटेबल ये तो देना ही देना है, तो ये कर लेना। इसको चार साढ़े चार घंटे में जितना टाइम मिल रहा है डिवोट कर लेना। क्वेश्चन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लो ओनली, हंड्रेड परसेंट ये नहीं हो पाते कवर, किसी के नहीं हो पाएंगे जिंदगी के अंदर। अगर टाइम मिल रहा है तो कर लेना एक बार revision में, वरना बाकी एग्जाम टाइम पे भी नहीं हो पाएगा एग्जाम टाइम पे। फिर उसके बाद जो Audit आइटम ऑफ एफएसए, वाह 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 माशाअल्लाह, इस वाले को चैप्टर अपन को करके जाना है, पर ये हमेशा ध्यान में रखना लिखना, क्योंकि मैंने तुमको पहले ही बोला था ICAI के एग्जैक्ट जो ICAI ने पॉइंट दिए ना, ICAI को वही चाहिए होता है एग्जाम के अंदर, वरना मार्क्स नहीं मिलते। तो ये तो इतना बड़ा है भाई, कोई कैसे ही कर देगा, नहीं होता, कभी कोई नहीं करके जाता भाई, रैंकर भी नहीं करके जाता, मैं भी रैंकर था, I have secure rank forty six, आठ पेपर में से मेरे सात पेपर में एग्जाम्पशन थी, सब कुछ। ये चैप्टर तो होता है एक ऑप्शनल की एक ऊपर ऊपर से तुक्का मार के फटाफट, और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं ना वो करके जाओ, जैसे लास्ट ईयर के क्वेश्चन, लास्ट ईयर के रिसेंट आरटीपी एमटीपी एसएम के क्वेश्चन, ये ये करके चले जाओ। और फिर भी इसका ध्यान रखना, अगर तुमको एग्जैक्ट आंसर आता है, कोई आ गया एक भी कोई क्वेश्चन की एसेट कैसे चेक करनी है, स्टॉक कैसे चेक करना, कुछ ऐसे स्पेसिफिक आ गया, तुमको एग्जैक्ट आता है तो ही अटेंड करना, वरना इस क्वेश्चन को, क्योंकि एक क्वेश्चन तो ऑप्शनल होता है ना हमेशा एग्जाम में, तो इसको ऑप्शनल छोड़ने के सक सकते हो। चैप्टर करके जाना, ये नहीं पता लगा एक ऐसा क्वेश्चन आ गया कि तुमको वो, वो दूसरा ऑप्शनल में छोड़ के जाना पड़ रहा है, तो ये बचाएगा ना अपन को, तो ऐसा पूरा नहीं छोड़ के जाना, पर इसके है ना केवल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करके जाना, मतलब only R T P, M T P, पांच पेपर एस एम के क्वेश्चन क्वेश्चन करके चले जाना। तो क्वेश्चन क्वेश्चन तुमको केवल इसमें इतना ही ध्यान देना, जो भी रिमेनिंग टाइम हो तुम इसमें दे सकते हो। लास्ट का बचा हुआ शायद मेरे हिसाब से तीन घंटे दे सकते हो इसको भाई, और तो कह दोगे इतना ज़्यादा बता दिया मैंने तुमको। तो टोटल तुम्हारे हो गए पच्चीस घंटे, यहाँ पे तुम्हारे हो गए पच्चीस घंटे, यहाँ पे अपने पास कितने हैं पंद्रह पाँच, और ये पंद्रह पंद्रह तीस और पाँच, ठीक है ना। तो ये तुम्हारा हुआ है, यहाँ पे आ गया पच्चीस घंटे। फिर अब तुमको एक घंटा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू की समरी revise करनी है। जो भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू तुमने टिक मारे हैं, वो टिक मारे होंगे क्या ऐसे ही मॉड्यूल है जहाँ से भी तुम कर रहे हो वो कर लेना। मैं कोशिश कर रहा हूँ मेरी समरी ऑन एंड अप्रोक्स में बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, शायद मेरे को लगता है बन जानी चाहिए तीन चार दिन के अंदर। जितने भी ICAI एमसीक्यू थे ना, जितने भी, सबकी मैंने समरी करके, कि इतने बड़े बड़े नहीं, सबकी समरी बना के समराइज करके एक पीडीएफ बना रहा हूँ, जो सीए फाइनल के लिए ऑलरेडी है मेरे पास, CA inter के लिए बच्चों का बहुत से रिक्वेस्ट आए थे, तो अगर वो तैयार हो गए तो मैं तुमको मेरे Telegram Channel पे शेयर कर दूंगा, वहाँ से ले लेना। जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, सारे एमसीक्यू की समरी करके वन लाइनर, इतना बड़ा एमसीक्यू था, मैंने वन लाइनर लिख दिया कि ऐसा होगा तो ऐसा होगा, तुम्हारा एग्जाम वहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व, बस काम खत्म, और क्या चाहिए। और जितने भी important point for MCQ, numerical limits वगैरह सब मैंने उधर समराइज कर रहा हूँ, ठीक है। होप सो, दुआ करो बन जाए तो तुमको मैं Telegram Channel में मिल जाएगा, वरना अगले अटेम्प्ट वाले बच्चे फायदा उठाएंगे। हालांकि बन जाना चाहिए, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। अब उसके बाद ये अपना हो गया एक बार का वाला revision, टू डेज वाला जो बोला था मैं तुमको। अब अपन आते हैं 1.5 days वाले revision पे। हालांकि इसमें भी टाइम बचा है मैंने तुम्हारा अच्छा खासा, और मेरा टाइम है तुम्हारे पास। उसके बाद तुम टाइम जो बचेगा उसको तुमको कैसे किस चैप्टर, क्योंकि ये तो मैंने आइडियल दिया, हो सकता है तुम्हारा कोई चैप्टर ज़्यादा कमजोर हो तो तुमको देखना है कि नहीं इसमें मुझे इतना टाइम और देना है, इसमें इतना टाइम और देना है, तो वो तुमको देखना है, इसलिए अभी भी तुम उसको सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। थर्टींथ मई को अब तुमको सात बजे वापस से 1.5 आवर revision पे लग जाना है बच्चों। कैसे लग जाना है? सेम सीक्वेंस रखो जो तुमने करा था, बस यहाँ पे आवर्स बदल गए, यहाँ पे आवर्स बदल गए, सब कुछ बाकी सेम क्वेश्चन रखो। इन दोनों के चैप्टर के जनरली केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही करके जा सकते हो तुम, बाकी और कुछ नहीं कर सकते। तो उन्नीस घंटे इधर लगेंगे। अब एग्जाम में जाने के पहले, जस्ट एग्जाम में जाने के पहले इंपॉर्टेंट एमसीक्यू revise करने, एसएस के नंबर revise करने, कारो ट्वेंटी ट्वेंटी के क्लोज नंबर revise करने, ये करके जाना है। तो तुम्हारा इस बार का ग्रैंड टोटल ट्वेंटी आवर्स हो जाएगा इस 1.5 days revision का, ठीक है। तो ऐसे तुमको करके जाना है। ये वाला मैं तुमको पीडीएफ दे दूंगा, Telegram Channel में मिल जाएगा। कुछ चीज़ भाई ध्यान रखना, सोना प्रॉपरली है, गॉसिप कर सकते हो फ्रेंड के साथ, पेपर डिस्कस नहीं करना, रिव्यू वीडियो कभी नहीं देखनी किसी पेपर की जब तक सारे एग्जाम खत्म ना हो जाए, सब खत्म हो जाए उसके बाद देखो, फिर तो जो होना होना है, फिर तो क्या करें।
हमेशा मैंने तुमको बताया था एक हेडिंग कीवर्ड वगैरह को लिख के आओ, तुम उसको हाईलाइट करके आना। हेडिंग कीवर्ड एक तो एग्जैक्टली एज पर ICAI होना चाहिए, ICAI की जो कीवर्ड है, ICAI की जो हेडिंग है एग्जैक्टली वो लिख के आना और उनको हाईलाइट डबल अंडरलाइन करके आना कि एग्जामिनर को बताओ देख भाई मैंने ये वर्ड लिखा है तो मुझे मार्क्स दे, ठीक है ना, ये करके आना है। कालो ट्वेंटी ट्वेंटी क्लोजेस के मार्क्स होते हैं, अंडरलाइन सर्कल हमेशा करके आना है। कीवर्ड को मैंने तुमको पहले भी बताया हुआ है। वर्किंग नोट जैसा ICAI बनाता है वैसा ही लिखना चाहिए, वर्किंग नोट का होना चाहिए अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चन की बात चल रही है। जैसा ICAI ने स्टडी मटेरियल ने वर्किंग नोट बनाया तुमको भी वैसा का वैसा ही बना के आना है। आधी बार वर्किंग नोट्स बनाने के ज्यादा मार्क्स होते हैं फाइनल सॉल्यूशन से, ध्यान रखना है चीज। फाइनल आंसर को हमेशा सर्कल कर देना। टाइमिंग, मतलब लाइनिंग, टेबल, राइटिंग वगैरह के अंदर इतनी टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, इनके कोई मार्क्स होते नहीं, टेबल बनाना, लाइनिंग खींचना, इन सबके, ठीक है। तो ये अपना हो गया। बाकी मैं कोशिश कर रहा हूँ भाई Audit का फ्री फास्ट टेबल्स वगैरह सब कुछ मैं कर रहा हूँ। इस इंटर मतलब उसका इंटर का वो जो फाइनल मेरा एमसीक्यू समरी बुकलेट वगैरह रहा है, अगर हो गया तो तुमको फ्री फास्ट टेबल यूट्यूब पे मिल सकता है भाई। अच्छी दुआ करो जल्दी हो जाए बस। और बाकी बहुत सी चीज़ें निमोनिक ट्रिक सीरीज वगैरह तुमको मिल जाएगी, youtube channel सब्सक्राइब कर लेना और Telegram Channel तो यहाँ से ज्वाइन कर लेना, उसमें फ्री के नोट्स में बांटता रहता हूँ, ठीक है ना। चलो बाकी तो कुछ ही लम्बे बाकी है। Best of luck for the exams. चलो टाटा बाय बाय।